बलुचिस्तान से बड़ी खबर आ रही है, बलुचिस्तान के तुर्बत शहर में आत्मघाती हमला कुआ है, महिला हमलावर ने सुरक्षा बलो के काफिले को निशाना बना कर हमला किया ये जानकारी है, महिला आतंकी प्रतिबंधित आतंकी संगचन बलुचिस्तान लिबरेश प्रतिबंधित आतंकी संगटन बलुचिस्तान लिबरेशन आमी से जुड़ी महिला ये बताइ जा रहे हैं बड़ी खबर बलुचिस्तान से इस वक्त और उसी की तस्वीर भी आपको दिखा रहे हैं आत्म घाती हमला यहाँ पर हुआ बलुचिस्तान के तुर्बत शेर से जा आपके सामने खबर ये कि महिला आतंग की प्रतिबंधित आतंग की संगठन बलुचिस्तान लिबरेशन आमी से जुड़ी कोई बताई जा रही है देखे सैनने काफिले पर महिला फिदाइन का एक हमला के एक्स्लूसिफ तस्वीर वही कि आपको दिखा रहे हैं आशिश मेरे साथ इसी पर जुट चुके हैं आशिश क्या डीटेल्स है इस हमले को लेकर देखे चार गाडियों का कॉन्वॉय जा रहा था पाकिस्तानी आर्मी का बलुचिस्तान के तुर्बत सिटी की ए घटना है जहां पर पहले एक पाइलेट वहिकल यानि कि जो सबसे सामने एसकॉर्ट वाली गारी होती है पाकिस्तानी आर्मी की वो गुजरती है लेकिन उसके पीछे जैसे ही तीन गाडियां गुजर रही होती है दूसरे नंबर की गाड़ी के ठीक बगल में कलंदरनी जो की एक महिला जिहादी है वहाँ पर उसने अपने आपको बंप से उड़ा दिया और उसके बाद ही इस तरह से आपको पूरा का पूरा कॉन्वॉय उसके इंपक्ट में रुखता हुआ दिखाई देगा कितने लोगों की जान गई है वहाँ पर इसको बारे में भी तक पूरी पिक्चर क्लियर नहीं हो पाई है लेकिन चार गाडियों के कॉन्वाइब को गाड़ी नंबर सेकेंड को टार्गेट किया गया सुमैन्या कलंदर पाकिस्तानी आर्मी को बलुचिस्तान के तुरबत शहर की घटना है और एक बार फिर से बी एले जिस तरह से पाकिस्तानी आर्मी को लगातार अटाक करता रहा है जब भी एक इंटरवल्स के बाद आपको देखेंगे कुछ हफतों कुछ महीनों बाद में धेरेक्ली पाकिस पाकिस्तानी आर्मी इस तरह से टार्गेट पर आती है बिये लेके एक बार फिर रिमाइंडर है बलुचिस्तान लिबरेशन आर्मी द्वारा पाकिस्तानी आर्मी के लिए किस तरह से सूसाइड बॉंबर ने एक पाकिस्तानी आर्मी के पूरे कॉन्वाय को टार्गेट किय जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए, बबीदा जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू, पूरे दिन ओफिस की टेंशन हो जाए गॉन, जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे